Hello friends, welcome to my channel. आज मैं आपके लिए बहुत ही प्यारा सा सिंगल कलर में नीटिंग पैटर्न लेकर आई हूँ। ये जो पैटर्न है इसे आप जेंट्स sweater के लिए बना सकते हैं। अगर आप जेंट्स कैप बना रहे हैं या मफलर बना रहे हैं तो उस पर इस डिज़ाइन का यूज़ कर सकते हैं। लेडीज़ cardigan और वेस्ट के लिए बहुत अच्छा डिज़ाइन है। baby sweater, ब्लैंकेट और आप इसे बेबी सूट पे भी बना सकते हैं। निडल देखेंगे तो यहाँ पर देखिए मेरे जो निडल है वो 3.5 mm की है और स्टिच हम यहाँ पर देखेंगे तो हमारे फोर के टू के मल्टीपल में हमें यहाँ पे स्टिच ले लेना है, प्लस में टू स्टिच ऐड करने से आपका डिजाइन सेट होगा, प्लस में टू एच के लिए। रो वन बॉर्डर के बाद आपको राइट साइड से बिनना है, तो आप बॉर्डर कंप्लीट कर लीजिए सिक्सटीन टू फोर्टीन रो का, उसके बाद फर्स्ट रो बिनेंगे राइट साइड से। पहले फंदे को आपको स्लिप कर लेना है और दो फंदों को जो है वो आपको उल्टा बिन लेना है, फिर ऊन को पीछे करते हुए दो फंदों को सीधा बिन लेना है। ये फर्स्ट रो राइट साइड की है हमारी, दो फंदे उल्टे और दो फंदे सीधे इस तरीके से, फिर से दो फंदे उल्टे और दो फंदे सीधे। अब यहाँ पर देखिए जो ये वाले दो फंदे डिजाइन सेट करने वाले हैं ये हमारे उल्टे आएंगे, तो दो फंदे उल्टे। एच के फंदा जो होता है वो आपको सीधा बिनते हुए रो को कंप्लीट कर लेना है। तो पहली सिलाई कंप्लीट हो गई है, दूसरी सिलाई पर आ गए हैं। सेकंड रो हमारी है रॉन्ग साइड की रो आएगी, इसमें हमें सेम स्टिच बिनने हैं। पहले फंदे को हम स्लिप करेंगे, इसके बाद दो फंदे सीधे बिनेंगे, फिर दो फंदे उल्टे बिनेंगे, फिर दो फंदे सीधे बिनेंगे, दो फंदे उल्टे बिनेंगे, दो फंदे सीधे बिनेंगे और दो फंदे उल्टे बिनेंगे, दो फंदे सीधे बिनेंगे और एच के फंदे को उल्टा बिनते हुए रो को कंप्लीट कर लेंगे। अब हम रो थर्ड पर आ गए हैं। रो थर्ड पर भी हमको पहले फंदे को स्लिप कर लेना है, फिर हमें दो फंदे उल्टे बिनने हैं और दो फंदे सीधे बिनने हैं। देखिए ये वाले दो फंदे आपके बिने जाएंगे और ये दो फंदे आपके सीधे बिने जाएंगे। फिर से दो फंदे उल्टे और दो फंदे सीधे। ये रो थर्ड आपकी जो है वो राइट साइड से आएगी। इस दो फंदे सीधे बिनने हैं, दो फंदे उल्टे बिनते हुए आपको जो है पूरी सिलाई को आपको कंप्लीट कर लेना है। आपको बॉर्डर बनाने के बाद ये सब सिलाइयाँ बनानी हैं। तो यहाँ पे देखिए दो फंदे उल्टे और एच के फंदे को हम सीधा बिनते हुए रो थर्ड कंप्लीट कर ली है। अब रो फोर पर आ जाएंगे। रो फोर पे अगेन हम रिपीट करेंगे। रो सेकंड की तरह ही हमारे पहले फंदे को स्लिप करेंगे और दो फंदे सीधे बिनेंगे और दो फंदे उल्टे बिनेंगे। तो यहाँ पर हमने जो रो थर्ड और रो फोर रिपीट करी हैं, वो हमारी सेम रो वन और रो टू की तरह ही रिपीट होंगी। तो चार सलाइयाँ हम एक तरीके की ही बिनेंगे दोनों तरफ़ से। दो फंदे सीधे, दो फंदे उल्टे और रॉन्ग साइड से भी दो फंदे सीधे और दो फंदे उल्टे। तो यहाँ पर हमने यहाँ पर चौथी सिलाई जो है वो देखिए, दो फंदे सीधे बिनेंगे और एच के फंदे को हम उल्टा बिनते हुए कंप्लीट कर लेंगे। अब हम रो फिफ्थ पे आए हैं, रो फिफ्थ हमारा राइट साइड से आएगा, फिर से हम रिपीट करेंगे सेम रो थर्ड की तरह ही दो फंदे उल्टे और दो फंदे सीधे। तो यहाँ पर हम रो फिफ्थ बिनेंगे और दो फंदे उल्टे और दो फंदे सीधे बिनते हुए कंप्लीट कर लेंगे। अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को ज़रूर क्लिक कीजिए ताकि आने वाले सभी वीडियो की नोटिफिकेशन जो है वो आपको मिलती रहे। वीडियो अच्छे लगते हैं तो लाइक ज़रूर किया कीजिए और अगर आपको वीडियो कुछ नहीं समझ में आया है कोई डिज़ाइन तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं, मैं आंसर ज़रूर करूँगी। तो यहाँ पे हमने रो फिफ्थ जो है एक बार कंप्लीट कर ली, देखिए दो फंदे सीधे और दो फंदे उल्टे बिनते हुए। अब रो सिक्स आई गई हमारी, सेम रिपीट होगी रो थर्ड और रो सेकंड, रो फोर और रो सेकंड की तरह, दो फंदे सीधे और दो फंदे उल्टे बिनते हुए। तो यहाँ पर जो हमने रो सिक्स रो तक जो बिना है वो सेम स्टिच हमने रिपीट किए हैं, दो फंदे सीधे दो फंदे उल्टे। आपको ये छः सलाइयाँ इसी तरीके से कंप्लीट कर लेनी है। अगर आप बिगनर हैं आप या फिर आप बिल्कुल ही आपको नहीं नीटिंग आता है तो आप इसको डिज़ाइन को बनाइए, ये आप बिगनर्स के लिए जो है वो बहुत प्यारा डिज़ाइन बनकर आ जाता है। तो यहाँ पे हमने देखिए रो सिक्स कंप्लीट कर ली है।
अब रो सेवन देखिए हमारा कैसे बिना जाएगा। पहले फंदे को हम स्लिप करेंगे, अगर आप बिनते हैं तो आप इससे सीधा बिनेंगे। अब देखिए हम बिन रहे थे दो फंदे उल्टे और दो फंदे सीधे। अब हमारे ये जो दो फंदे हम उल्टे बिन रहे हैं इन्हें हमें सीधा बिनना है और इनको हमें उल्टा बिनना है। देखिए दो फंदे सीधे, पहले हम ये दो फंदे उल्टे बिन रहे थे, अब की बार रो सेवन में हमें ये वाले फंदे सीधे बिनने हैं और ये जो हम दो फंदे सीधे बिन रहे थे इन्हें हमें रो सेवन में उल्टा बिन लेना है। अब देखिए इस तरीके से हमने बिन दिया। अब हम फिर से देखिए ये दो फंदे सीधे बिनेंगे और ये दो फंदे उल्टे बिनेंगे। देखिए दो फंदे सीधे और सीधे फंदों को हम उल्टा बिन देंगे, दो फंदे उल्टे। फिर से यहाँ पर देखिए, देखिए यही चार फंदे रिपीट होंगे आपके। ये जो दो फंदे इनको आपको सीधा और सीधे फंदों को उल्टा बिन लेना है, यानी कि आपको सिर्फ बदल देना है फंदों को। दो फंदे सीधे और ये सीधे फंदों को उल्टा बिन लेना है, दो फंदे उल्टे। अब देखिए ये वाले आप दो फंदे सीधे बिन रहे थे, उल्टे बिन रहे थे, इनको सीधा बिन लीजिए। तो यहाँ पे हमारी रो सेवन जो है इस तरीके से आपको कंप्लीट कर लेनी है। अब रो एट आएगी आपकी, रॉन्ग साइड की रो आएगी। तो यहाँ पर आपको सेम रिपीट करना है, यानी कि देखिए सीधे फंदों को सीधा और उल्टे फंदों को उल्टा। तो दो फंदे उल्टे और दो फंदे सीधे, ये वाले।
फिर दो फंदे उल्टे और दो फंदे सीधे, इस तरीके से। फिर से यही चार फंदे हम रिपीट करेंगे, दो फंदे उल्टे और दो फंदे सीधे, ये वाले देखिए। दो फंदे उल्टे और एच के फंदे को भी हम उल्टा बिनते हुए रो एट को कंप्लीट कर लेंगे। तो यहाँ पे देखिए हमने पूरी सिलाई बिन ली है। अब हम रो नाइन पर आ गए हैं। रो नाइन राइट साइड की तरफ आएगी। पहले फंदे को आपको स्लिप कर लेना है, देखिए इस वाले फंदे को स्लिप कर लेना है और दो फंदे सीधे ही बिने जाएंगे। फिर सेम रिपीट होगी हमारी रो, जैसा कि हमने रो सेवन बिनी थी उसी तरीके से हमारी रो नाइन जो है वो रिपीट होगी। सेम स्टिच को आपको बिनते हुए कंप्लीट कर लेना है, दो फंदे सीधे और दो फंदे उल्टे। तो ये जो मैं डिज़ाइन बना बता रही हूँ आपको स्पेशली ये बिगनर्स के लिए है, क्योंकि बिगनर्स बहुत ज़्यादा मुझसे पूछते हैं कि आप बहुत ही ईजी डिज़ाइन बताइए हमें, तो ये उन्हीं के लिए है जो बिल्कुल नीटिंग नहीं जानते हैं। रॉन्ग साइड की रो भी आपको सेम इसी तरीके से रिपीट कर लेनी है। तो रिपीट कर लेते हैं। अब देखिए हम फिर से रो टेन पर आ गए हैं। रो टेन हमने कंप्लीट कर लिया, रो इलेवन पर आ गए हैं। रो इलेवन हमारी सेम रिपीट हो जाएगी और आपको यहाँ पर जो है ट्वेल्व रो तक कंप्लीट कर लेना है। ठीक, तो आपको सिक्स रो आपको पहले सेम रिपीट करना है, दो फंदे उल्टे दो फंदे सीधे बिनते हुए, और रो सेवन से लेके रो ट्वेल्व तक आपको रिपीट करना है, दो फंदे सीधे और दो फंदे उल्टे, यानी कि आपको सिर्फ फंदों की जगह बदल देना है। बाकी आपकी twelve row same row one row two row seven row eight की तरह ही रिपीट होंगी। तो जब आप इन ट्वेल्व रो को रिपीट करते हैं तो आपका देखिए कुछ इस तरीके का पैटर्न बनकर आ जाता है। ये दोनों तरफ से दिखा एक जैसा दिखने वाला पैटर्न है। तो अगर आप सर्कुलर नीडल से बना रहे हैं इसे तो ये पूरा जो आपका sweater है वो एक जैसा दोनों तरफ से बनकर आएगा। तो यहाँ पर देखिए हमारी twelve row repeat pattern complete हो चुका है। यही बारह सिलाई आपको बार बार रिपीट करते जब आप रहेंगे तो आपका ये वाला डिज़ाइन बन के आएगा। बहुत ही प्यारा डिज़ाइन है, स्पेशली जेंट्स के लिए बहुत ही खूबसूरत डिज़ाइन है ये। जेंट्स के आप sweater, मफलर और कैप के लिए यूज़ कर सकते हैं। हाई नेक बहुत अच्छा लगता है, तो आप इसे तकरीबन सभी कलर्स पर और सभी वुलन प्रोजेक्ट के लिए बना सकते हैं। बिगनर्स इसे किसी भी प्रोजेक्ट में बनाएंगे तो बहुत ईजिली बना लेंगे। स्पेशली ये जो डिज़ाइन है ग्रे कलर पे और लाइट कलर पे बहुत प्यारा बनकर आता है। आप चाहें तो इसे डार्क कलर पे बना सकते हैं। ये देखिए ये ट्वेल्व रो रिपीट पैटर्न है, सिर्फ आपको दो फंदे सीधे दो फंदे उल्टे ही बिनने हैं, तो आपका ये अच्छा सा डिज़ाइन बनकर आ जाएगा। देखिए इस तरीके का हमारा डिज़ाइन रहेगा। ये जो डिज़ाइन है मैंने जेंट्स sweater के लिए मैं बना रही हूँ तो उसके लिए मैंने बनाया है। आई होप आपको डिज़ाइन समझ में आया होगा और पसंद आया होगा।